असलाम लेकुम विवर्स हाओ और यू डिस इस श्वेव तारिक टोडिया वी आर गॉइंग तो स्टार्ट एनदर वीडियो विच इस कंसिस्ट आफ अलेक्र नेकिटिविटी हम केमिस्टी की एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाजिन है तो वीडियो स्टार्ट करने से प आपको नई से नई informative वीडियो के सैंदा टो बिनवक्ट छाएं करें हम सलते हैंपनी वीडियो की तरफ अ वाट वट इस ऐलेक्र नेकिडिवीटी है धिएलेक्र नेकिडिवीटी तय क्या है डिफाइन अलेक्र नेक्र नेकिडिवीटी की तारीफ Len おstには है electronegativity actual में एक element की वो खासियत होती है जिसके जरी है वो क्या करता है एक electron pair को या आपके पास a shared pair of electrons होता है जो कि bonding electron होता है उसको अपनी तरफ attract करता है अपनी तरफ खैचता है तो उसे हम क्या मोलते है ऐलेक्र नेगटिवटी बोलते हैं ठीक है अपने कवे स्केचता है तो देफिनेशन की वह खासियत यानिकिंग की एक एक आपनी एक फोर्स और oldie है जिसके जरीये क्या करते हैं जो कि bonding अलेक्ट्राण होते हैं उसमें से electrons का जो shared pair होते हैं उसको अपनी तरफ attract करते हैं अपनी तरफ खेंचता है किसी कुवत के साथ किसी force के साथ तो उस force को या उस सलाहियत को हम क्या बोलते हैं electronegativity बोलते हैं ठीक है और examples यहां हमारे पास जो non metals हैं जैसा है fluorine chlorine and iodine यह जो हमारे पास elements होते हैं यह most electronegative elements होते हैं अमंग the periodic table periodic table के अंदर सबसे ज़्यादा जो most electronegative atoms होते हैं वो यह सारे non metals होते हैं और इन non metals में से सबसे more electronegative atoms है ना वह हमारे पास क्या है fluorine और fluorine की सबसे highest electronegative value होते हैं ओके जो के 4.0 है ठीक है fluorine एक वाहिद element है जिसकी सबसे ज़्यादा electronegative है periodic table के अगे सो इसकी एक example है वह मैं आपको examples में थोड़ा सा समझा जेता हूं ठीक है for example we have and HCl molecule और HF molecule ठीक है अब HF हमारे पास एक molecule है इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कि hydrogen और HF hydrofluoric acid या hydrogen fluoride के दरम्यान एक covalent bond है hydrogen और fluorine के दरमें ठीक है इसकी में थोड़ा सा मजीड detail लिखनो कि hydrogen के पास क्या होते हैं एक electron होते हैं इसको मैं आप ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया ठीक है अब fluorine के पास कितने आउंट्रमूस 6 और यह 7 ओके यह दोनों आपस में एक covalent bond बनेंगे covalent bond बनाने के बाद ठीक है यह जो electron होगा यह hydrogen से थोड़ा दूर होगा और fluorine से करीब करीब होगा ठीक है तो यह जो है हमारे पास यह जो configuration बन जाएगी इस configuration को हम क्या बोलेंगे hydrogen fluoride यह जो HCl को HF को मैंने आपके सामें प्रिजंट कियों fluorine अब fluorine जो है यह एक covalent bond बनाया है hydrogen fluorine hydrogen fluorine के दरम्यान एक bond बना हुआ है ठीक है अब fluorine और hydrogen के दोनों-दोनों electrons एक दूसरे के साथ shared पे रहे हैं लेकिन due to the difference of electronegativity fluorine की electronegativity कितनी है 4.0 4.0 electronegativity है और hydrogen के electronegativity कितनी होती है 2.1 different books में different होती है लेकिन round about hydrogen की जो electronegativity है वो fluorine से कम होगा अब electron खेंचने की सलाहियत किसके पास जादा है fluorine के पास जादा है तो यह वाला जो electron होगा जो के hydrogen के दरम्यान था hydrogen की पास था वो ज्यादा shifted होगा fluorine की तरफ जिसकी वज़ा से यह जो overall हमारे पास bond जब भी हम लिखते हैं तो हम इसको ऐसी रिप्रेजेंट करते हैं कि पार्शल नेगेटिव और पार्शल पॉजिटिव मेंस के जो हाफ अड़र्जन का अलक्ट्रॉन था वो ज्यादा shifted हो गया fluorine की तरफ ठीक है due to the difference of present negative So electronegativity fluorine की ज्यादा होने की वज़से यह electron fluorine की तरफ ज्यादा shifted है तो यह कहलाती है electronegativity कहलाती है है तो स्टुडेंट्स आज की वीडियो को हम यहीं पर इश्टताम करते हैं इंशाला next वीडियो में आपके साथ नए टॉपिक्स के साथ हाजिर होंगे थैंक यू सो माच अलाहाफिस